हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं अंगारा लाल आप सबके बीच में एक बार फिर। दोस्तों आज हैं हम एक फौजी के साथ, ऐसे फौजी जो देश की सेवा करते हैं। ये जब सीमा पर देश की सुरक्षा करते हैं तभी आप अपने घरों में चैन से रहते हैं, चैन से खाते हैं, चैन से सोते हैं। बरसात हो या गर्मी हो या जाड़ा हो, सभी मौसम में देश की सेवा में लगे रहते हैं। तो आइए हम जानते हैं, अभी ये छुट्टी पे आए हुए हैं घर पे, तो हमसे इनसे मुलाकात हो गई और इनके अंदर एक और कला है, देश की सेवा के साथ साथ इनके अंदर एक और कला है, जिस कला को जो है आप लोग के बीच में बिखेरना चाहते हैं। तो आइए हम जानते हैं, अपना नाम परिचय।
सर मैं एक फ़ौजी हूँ। मैं इस समय मेरा ड्यूटी श्रीनगर उरी सेक्टर में है। मैं वहाँ का टर्नवर्क भी ख़त्म कर लिया, मैं पोस्टिंग जाने वाला हूँ। मेरा टर्नवर्क ख़त्म हो गया वहाँ ढाई साल जो था। हमने बर्फ़ में बहुत से मतलब झेले, बहुत से परेशानियाँ झेले, मगर हम लोग भी हिम्मत नहीं हारे हैं। मतलब जैसे भी रहना है, वहाँ का क्लाइमेट है, वहाँ हम लोग सेट हो जाते हैं। जैसे जैसे माहौल में रहते हैं वैसा वैसा सेट हो जाते हैं। फिर हम लोग देखिए वहाँ तो बर्फ़ है, मौसम चेंज होते रहते हैं और बदलते रहते हैं जैसे जैसे, तो उसके अनुसार हम लोग को रहना पड़ता है वहाँ।
अच्छा, आप देश की सेवा में कब से गए हैं?
सर मैं मैं ऐसे ही जुनून था हमको फ़ौज में जाने के लिए। दूसरों को हम देखते थे, जैसे हमारे भी गांव में फौजी हैं, तो उन लोगों को देखते थे तो उन लोग को भी ऐसे होता था कि हम लोग भी क्यों ना देश की अपना सेवा करें, मौका मिले हम लोग को भी थोड़ा, और जुनून पैदा होता था कि मतलब दूसरों को देख के कि हम भी फौज में भर्ती हो जाएं और थोड़ा अपना देश की सेवा करें।
हम्म, हम्म। तो आ, कितना साल हो गया है आपको फौज में काम करते हुए?
सर मेरा सर्विस सर तेरह चल रही है सर।
तेरह साल?
हाँ सर, तेरह साल चल रही है। मैं नायक हूँ सर इसमें।
अच्छा।
हाँ मैं नायक हूँ।
तो आजकल जो है बहुत काफ़ी दिक्कत हो रही है, लोग सेना के लिए इतना भीड़ हो जा रही है सेना में भर्ती होने के लिए कि जाएंगे ग्राउंड पे अगर दस लड़के को सेलेक्ट करना है उस जगह पे हज़ार लड़के पहुंच जाते हैं। तो जब आप भर्ती हुए थे उस समय क्या माहौल था, आप कैसे तैयारी कर रहे थे और किस हिसाब से जो है आप हज़ार लड़कों को जो है मात देते हुए पीछे छोड़ दिए और आप जो है सेना में भर्ती हो गए?
सर हम लोग पहले तो मेहनत किए सर, मतलब ऐसे है कि लड़के देखिए सर बहुत दौड़ते हैं, मगर उसमें क्या है अपने आप को पहले हौसला होना चाहिए कि मतलब हमको होना है, और होने के साथ साथ मेहनत होना चाहिए उसके साथ साथ, और उसका बॉडी फिटनेस और जो भी है सब कुछ लगन होनी चाहिए अच्छी तरह से। तो भर्ती होने में कोई ऐसा दिक्कत नहीं है, कोई भी हो सकता है और कोई इंसान कमज़ोर नहीं होता है। अगर अपने आप को सोचे कि मैं मैं काम करना है या भर्ती होना है या दौड़ना है तो कर सकता है। ये हम अपने समय में जब दौड़ते थे तो हम थ्री थर्टी सुबह के मॉर्निंग में उठ जाते थे। हाँ हम लोग दो लड़के दौड़ते थे अपने गांव से, और हम लोग को नशा रहता था उसमें भर्ती होने के लिए कि मतलब एक बार आदत बन जाती है कोई चीज़ की तो बार बार वही काम करने के लिए आदत बन जाती है। तो हम लोग दौड़ते थे। हमने तीन भर्ती देखे हैं सर। फर्स्ट भर्ती देखे हमने बी एस एफ का, उसमें रिटर्न में गिर गया, फिर हम नहीं हुए। फिर हम दूसरा भर्ती आया हमारे ज़िला में, डिस्ट्रिक्ट में ही आया गाजीपुर, जो पीजी कॉलेज है वहाँ पे आया, तो हमने वहाँ पे दूसरा भर्ती देखे army का, तो वहाँ पे मेरी दौड़ नहीं निकला। फिर मैंने घर पे आया मगर निराश हुआ। फिर भी हमने कहा कि हार नहीं मानेंगे हम, हम दौड़ इसलिए नहीं निकले कि हमारे अंदर कुछ कमियां हैं, अगर उस कमियां को हमको हम ही को दूर करना है, कोई तो दूर नहीं करेगा। फिर हमने फिर उसको ठाना दोबारा, हम फिर मेहनत शुरू कर दिया करना। फिर इसके बाद हमने भर्ती तीसरा भर्ती आई चंदौली, जहाँ पे दंगा भी हुआ था, वहाँ पे गोली भी चली थी। हाँ, आपको पता होगा दो हज़ार ये दस में भर्ती हुआ था, वहाँ पे चली थी, नौ में भर्ती हुई थी, ये दस में हम लोग को वहाँ से डिस्पैच किया गया। हाँ, होने के बाद तो वहाँ से हमारी दौड़ निकल गई, सब कुछ हो गया। फिर हमने तैयारी किए, परीक्षा की तैयारी किया हमने, डी डी एल डब्ल्यू में तैयार किया बनारस में एक महीना कोचिंग की, हम परीक्षा दिए, फिर हो गए हम।
अच्छा, इसमें अ, सेना में भर्ती के लिए अ, योग्यता यानी पढ़ाई जरूरी होता है या फिटनेस जरूरी होता है ज़्यादा?
सर पढ़ाई के साथ साथ फिटनेस भी ज़रूरी है, दोनों ज़रूरी है।
अच्छा।
हम ये करें सर, देखिए दौड़ना तो पड़ेगा, कोई हम नहीं करेंगे किसी को कोई पकड़ के दौड़ाए, ऐसे नहीं हो सकता है। उसको दौड़ ऑलरेडी अपने आप खुद दौड़ निकालना पड़ेगा।
लेकिन सर अ, अ, कई जो जॉब और होते हैं उसमें शिक्षा का ज़्यादा महत्व दिया जाता है, इसमें फिटनेस का महत्व क्यों दिया जाता है या दौड़ क्यों दौड़ मांगा जाता है?
क्योंकि सर हम लोग देखिए, हम लोग हर मौसम को झेलने वाले हैं, गर्मी हो चाहे बरसात हो, कोई भी मौसम हो, कोई आपदा आ जाए जैसे बाढ़ आ जाए या कहीं भूकंप आ जाए, तो वहाँ सेना का ही काम है काम करना, वहाँ की मतलब देख रेख करना और निकालना, जनता को बाहर करना, तो वो सेना ही करती है।
जी। जी।
तो इसीलिए बॉडी अगर फिट नहीं है तो हम हम नहीं फिट है तो दूसरों को कैसे हम निकालेंगे या कैसे बचाएंगे। तो इसीलिए हम लोग को हमेशा फिट रहना पड़ता है, मॉर्निंग में दौड़ना, गेम खेलना, फिर अपने आप को फिट रहना, इसीलिए हम लोग को ऐसे मेहनत करना पड़ता है।
अ, सर आप जॉब करने लगे, सेना में जो देश की सेवा करने लगे, फिर आपके अंदर कौन सा जुनून आ गया उसके बाद? जो पहला जुनून था वो तो आपने पूरा कर दिया, लेकिन फिर दोबारा आपके अंदर जुनून आ गया कौन सा कि जो जनता के बीच में आप बिखेरना चाहते हैं, वो कौन सा जुनून है उसको बताइए।
सर मैं ऐसे ही army के अंदर एक म्यूजिक टीम होती है, हमने ऐसे ही गया, एक हमारा दोस्त था उसने बोला कि सर थोड़ा आइए म्यूजिक में चलते हैं, आप भी थोड़ा आएंगे तो कुछ सीख लेंगे। हम कहा ठीक है भाई, मैं चला गया उसके साथ में और मैंने तो एक गाना गाया, हमने फिल्मी गाना गाया, कोई फिल्मी गाना गाया तो उसको पसंद आया आवाज़ मेरी, तो बोला कि सर आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है सर, आप आओ प्रैक्टिस करो और आप मतलब और आगे ऊपर लेवल तक जाओगे।
सर वो कौन सा गाना गाए जो अ, वहाँ के लोगों को पसंद आ गया, तो एक बार यहाँ पे भी सुना दीजिए ताकि जो हमारी जनता आपको देख रही है शायद इन्हें भी पसंद आ जाए।
सर उसको तो मैं नहीं गा पाऊँगा, अभी मैं फ़िलहाल में जो गाना लिखते हैं हम उसको मैं गा सकता हूँ सर, सुना सकता हूँ।
जी हाँ जी, उसी को सुना दीजिए।
और ये हमको देख के ही गाना पड़ेगा क्योंकि उतना याद नहीं है सर।
जी क्यों नहीं। अच्छा, आप राइटर भी हैं क्या?
हाँ सर, मैं राइटर का भी काम करता हूँ।
खुद अपना गाना अपने से लिखे हैं?
हाँ, मैं खुद लिखता हूँ और गाया भी हूँ, एक गाना मेरा वीडियो भी है।
अच्छा, तो ए, एक बार जो लिखे हैं कहिए उसको ला के सुना दीजिए देख के।
और
अच्छा, आप पॉकेट में रखते भी हैं साथ में?
हाँ सर, मेरे पास हमेशा एक डायरी और पेन रहती है सर।
अच्छा, जहाँ मौका पाए वहीं पे अपना सुन।
राइटर का काम यही है कि हम कुछ भी देख लेंगे उसको हम नोट करते हैं सर, हमारा काम यही है, दिन भर नोट करना और रात में इस पर काम करना।
अच्छा। अच्छा, यानी इस पे भी हार्ड वर्क है,
हाँ। हाँ सर, हार्ड वर्क है इस पर, माइंड का ही खेल है सर।
माइंड का है इस पे।
हम ज़्यादा हमेशा काम नहीं करते हैं सर, क्योंकि हम सुबह तीन बजे या तीन से छः काम करते हैं, दिन भर ऐसे कुछ ना कुछ नोट करके रखेंगे, उस पर रात में काम करेंगे।
हम्म। तब तो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर हो गया एक तरह से। आपका जो पे जो बल का काम है वो बल का काम जो है बॉर्डर पे कर रहे हैं और यहाँ पे माइंड का काम लगा के जो है राइटर, राइटर का काम कर रहे हैं, गीत जो लिख रहे हैं।
नहीं सर, देखिए गलत बात है, प्रेशर कुछ नहीं है, क्या आदत बन जाती है कोई चीज़ अगर पहले आ, मुश्किल होता है, एक दिन दो दिन मुश्किल होता है काम करने के लिए, फिर आपको वो काम को लगातार आप करते जाइए करते जाइए। गलतियाँ होती है, हम नहीं कर रहे हैं, गलतियाँ सभी से होती हैं, मगर एक बार गलत होगा, दो बार गलत होगा, हर बार गलत नहीं होगी, तो वो फिर वो आदत बन जाती है।
नहीं।
आप ऐसे बोलते हैं कि साइकोलॉजी में ऐसे बोला गया है, डॉक्टर लोग बोलते हैं कि ट्वेंटी वन डेज आप कोई भी काम करो, गलत या सही काम करो, वो आपके अंदर फिट हो जाती है।
अच्छा।
आप सही काम कर रहे हो तो सही लेवल में जाओगे, अच्छे लेवल में जाओगे।
हम्म।
तो ऐसे ही मेरे अंदर फिट हो गया, मैं हमेशा काम करता हूँ, यही आदत हो गई मेरी करने की।
जी सर, सुनाइए एक बार गीत को।
तो हम सर देखिए एक है गाना हम लिखे हैं, देवघर का है जो गीत, इसका एक तो मेरा देवघर का जो है सर बन गया एल्बम।
हम्म। अच्छा, एल्बम, एल्बम भी बन गया है?
हाँ सर, वो बन गया है सर।
अच्छा, अब मतलब एल्बम तैयार भी है और किस चैनल पे है आपका एल्बम?
सर मेरा है मनीष म्यूजिक वर्ल्ड सर, मेरा खुद चैनल है, मेरा ही चैनल है सर खुद।
अच्छा, ये किसका चैनल है? अच्छा, आपका चैनल है, तो बहुत अच्छा है।
हाँ सर।
दोस्तों, इनका मनीष म्यूजिक वर्ल्ड चैनल है, आप जाके इनका एल्बम जो है देख सकते हैं।
तो सर मैं अब जो गाना हमने देखिए आपको निकाला हूँ, ये सुनाएंगे सर हम। देवघर जाए के बारात सैया चली, गांव सहरिया से भीड़ ज्यादा बढ़ी, सैया कांवर उठा ली कंवरिया के साथे चली ओ। देवघर में भोले के गंगा जलवा शिव पर चढ़ी हो, जलवा चढ़ा के भोले शिव के मना के, फेरिया लगाई भम घंटा बजा के। सर यही गाना है सर।
बहुत अच्छा गाना है वैसे, <laughs> लेकिन इसका ये अंतरा था क्या अभी?
नहीं सर, ये देखिए हमने यहाँ तक, अ, मुखड़ा ही सुनाया, फिर हमने यहाँ से सुनाया जलवा चढ़ा के भोले शिव को मना के, ये सर यहाँ से अंतरा शुरू हो गया सर।
हम्म। हम्म। अच्छा, यहाँ से अंतरा शुरू है। अ, तो अभी ये पूरा ग- गीत नहीं लिखे हैं लग रहा है।
सर हम इसमें लिख दिए हैं ऑलरेडी, हम कंप्लीट कर रहे हैं, धीरे धीरे कंप्लीट कर रहे हैं सर। एक दिन में ग-, ये कोई भी अगर कोई राइटर होगा, कोई एक दिन में गाना नहीं तैयार कर पाएगा।
अच्छा, एक चीज़ हमारे दिमाग में घूम रही है कि जैसे आप गीत सुना दिए, अभी लिख रहे हैं इसको, आप सुना दिए हैं तो लेखक लोग बोलते हैं कि गीत चोरी हो जाती है, तो इस पे क्या कहेंगे?
हाँ सर, कोई बात नहीं है सर, चोरी हो जाए मेरी कोई बात नहीं, मैं बोलता हूँ एक मेरा गीत चोरी हो जाएगा तो चोरी करके क्या करेगा, मेरा हाथ थोड़ा ले लेगा कोई।
जी।
मेरा कोई कला तो नहीं ले सकता ना, मेरा एक गीत कोई चोरी कर लिया, मैं कर रहा हूँ भाई चोरी कर लो तुम, ठीक है, मगर क्या है मेरे हाथ में तो है ना, मैं जितना चाहूँगा उतना गीत लिख सकता हूँ।
जी, आपके अंदर अगर कला है तो आप कितना वो गीत चुराएंगे, लेकिन जो है आप फिर नया गीत तैयार कर देंगे एक से।
हाँ, मैं इससे अच्छे अच्छे भी गीत लिख सकता हूँ, ऐसा नहीं कि यही गीत है कोई, हम इससे अच्छा भी लिख सकता हूँ, इससे और बढ़िया भी लिख सकता हूँ, वो हमारे करने के अंदर कला है।
अभी जो सेना में भर्ती होने के लिए जो तैयारी कर रहे हैं और कुछ लोग तो 10-10 साल तैयारी करके निराश हो गए हैं, तो उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
सर हम यही कहेंगे कि देखिए सर, भर्ती तो आ रही है, मगर अभी कोरोना का माहौल जो है चल रहा है, तो भर्तियाँ थोड़ा कम हो गई हैं, तो भर्तियाँ होगी, अगर बच्चे तैयारी करते रहेंगे तो ज़रूर सफलता मिलेगी। देखिए निराश होने की ज़रूरत नहीं है सर।
लेकिन जो जो निराश हो रहे हैं उसके लिए
देखिए हम कर रहे हैं सर, एक बार गलतियाँ होती हैं, दो बार होती है, मगर हर बार नहीं होती है। कोशिश करना चाहिए अपने आप को, निराश कभी नहीं होना चाहिए। जैसे हम सर फौज भी नौकरी भी कर रहे हैं, मगर राइटर के भी काम करते हैं सर, मैं पेंटर भी काम करता हूँ।
अच्छा, पेंटिंग भी?
हाँ भी, हाँ पेंटर का काम भी करता हूँ मैं, डिक्शनरी मतलब ऐसे बनाता हूँ सर, और मैं बनाया भी हूँ, बहुत से army के अंदर लगा है मेरा डिक्शनरी, तो वो भी काम करता हूँ।
अच्छा।
देखिए अगर हम पहले ही हार मान जाए तो कुछ नहीं होगा, आदमी को कभी हार नहीं मानना चाहिए।
जी।
हाँ, क्योंकि पहले सर उसको कोशिश करना चाहिए एक बार।
हम्म।
हाँ, तो कोशिश करने से हर चीज़ संभव होता है।
तो
कोई नहीं है कि कोई काम नहीं कर सकता है, हम नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, हर काम कर सकते हैं हम।
जी, तो दोस्तों सही बात है, बताया इन्होंने कि अगर आप लोग के अंदर जुनून रहेगा तो कोई भी मंजिल आप पा सकते हैं, अगर जुनून नहीं है, हौसला नहीं है तो आप पीछे हो जाएंगे। तो इसलिए निराश होने की ज़रूरत नहीं है, आप लगातार मेहनत करते रहिए। आपको जो चीज़ की ज़रूरत है, आप जिस जिस क्षेत्र में आपकी रुचि है उसी क्षेत्र में जो है मन लगा के काम करिए, आपको मंजिल ज़रूर मिलेगी। और कुछ कहें?
नहीं सर, हम यही कहना चाहते हैं, कोई भी अगर मेहनत कर रहा है तो थोड़ा अच्छे से मेहनत करे और उसकी सफलता मिलेगी। थोड़ा क्या है, छः महीना साल भर या ऐसे लगेगा, हम कर रहे हैं, इतना जल्दी नहीं है कि नौकरी मिल जाएगी, क्योंकि पहले मेहनत करना पड़ेगा। आजकल कंपटीशन हो गया, हम कर रहे हैं भाई, मगर हम हम किसी से कम नहीं, बोलते हैं ना कि मतलब हम किसी से कम नहीं, तो अपने अंदर वो जुनून होना चाहिए कि भाई अगर वो लड़का सौ मीटर दौड़ तो हम भी वो कर सकते हैं, दौड़ सकते हैं, वो कर सकते हैं। वो अपने अंदर है, सभी के अंदर हर चीज़ की कला होती है, मगर कोई दिखाता है कोई नहीं दिखा पाता है। तो हम कर सकते हैं हर चीज़ को, और काम को, कोई भी काम को करने के लिए मतलब आ, मतलब कोई भी काम ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता है, सब काम हो सकता है।
जी।
हाँ, मगर जुनून होना चाहिए पहली बात उसको अपने आप में।
तो अच्छा, अब हम विदा आपसे लेंगे, लेकिन जाते जाते एक एक जो आपका बहुत जो फेवरेट गीत है वो सुनाइए, जो आप हमेशा गुनगुनाते हैं उसको सुना दीजिए एक बार।
सर हमने अभी एक गाना नया लिख रहा हूँ सर, डब साबुन पे लिखा हूँ। जो डब साबुन ऐसा गाना साबुन है कि हम एक बाल्टी पानी से नहीं नहा सकते हैं सर, क्योंकि उसमें मलाई की मात्रा थोड़ा जैसे होती है, तेल जैसे होता है।
हाँ। हाँ।
हाँ, दो तीन बाल्टी तो पानी चाहिए चाहिए।
आप लग रहा है कि ज़्यादा नहाते हैं डर से।
हाँ, हम सर नहाते भी हैं, क्योंकि थोड़ा वो जैसे साबुन बहुत चिकना है, मतलब तेल की मात्रा उसमें होती है, अच्छा साबुन है डब, तो उस पर मैं गाना लिखा हूँ। डबू साबुन से नहेबू पानी ज़्यादा जान गिर।
तो अ, इसमें अश्लील गीत पे आप क्या कहेंगे जो और लोग राइटर लोग हैं?
सर हम हम सर यही कहना चाहते हैं कि हम ऐसा गीत क्यों ना बनाएं कि मतलब हमारे घर में माँ बहन बेटी एक साथ सुने सब लोग।
जी।
ऐसा गा, गाना बन सकता है सर। हाँ हम बना देंगे, हम भी बनाने के लिए कह रहे हैं कि हम बना सकते हैं उसको, ऐसा कर सकते हैं। अगर हम जो किसी के ऊपर या किसी के मतलब हम जैसे हम अपने देश पे छवि पहुँचे या किसी को कोई नुकसान हो हमारे वजह से, हमारे गीत से कुछ से भी, तो ये काम ठीक नहीं है। पैसा कमाने का तरीका दो है सर, आप सही तरीके से पैसे भी कमा सकते हैं और गलत तरीका भी है पैसा, मगर सही तरीके से आप पैसे जो कमाएंगे वो अच्छे लेवल पे जाएंगे, धीरे धीरे अच्छे लेवल पे जाएंगे। तो ऐसा काम करिए कि मतलब हमारे घर में माँ बहन बेटी सभी लोग एक साथ बैठ के वो गीत सुने सभी लोग, और उन लोग को अच्छा लगे कि हाँ गीत ऐसा होना चाहिए। तो ऐसा होगा सर, कर सकते हैं, मगर मैं ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, हम नहीं करते ये सब नहीं करते राइटर काम, गाना लिखना गाना, क्योंकि ऑलरेडी मैं सर्विस कर रहा हूँ। मगर हमने सोचा कि आ, अपने समाज में ऐसा गीत निकालें कि परिवार में सभी लोग सुने, माँ बहन बेटी सब सुने।
जी। जी।
और दुनिया को तो हमने बहुत अखबार टीवी में देखा, अब हमको देखे कि एक फौजी तीन तीन काम कैसे कर रहा है, मगर मैं ऐसे कर दूंगा, मैं दिखा दूंगा।
जी।
हाँ हमको भी शौक है।
जुनून होगा तो सब कुछ होगा।
हाँ सर, जुनून होना चाहिए पहली बात, वो अगर जुनून आदमी के अंदर है तो कुछ भी कर सकता है।
जी। जी।
हाँ हर काम संभव है, असंभव कोई नहीं है।
ऐसा कोई काम नहीं है जो इंसान नहीं कर सकता।
नहीं सर, सब कर सकता है, हर काम कर सकता है हर इंसान।
इंसान ही तो सब काम करता है।
हाँ इंसानी जो भी है इंसानी करता है, यही धरती पे ही होता है हर काम, और सभी लोग सीख के ही करते हैं।
आ, कुछ लोग आ, आपसे बात करना चाहते हैं, वो आपसे और अधिक जानकारी लेना चाहते हैं कि नहीं आप जो गीत लिखते हैं या ऐसे गीत लिखिए, या फिर कोई सिंगर होगा जो आपसे गीत लिखवा कर वो गीत लेना चाहता हो, तो उनके लिए आप कैसे संपर्क करेंगे? कुछ है नंबर वंबर?
नहीं सर, देखिए मेरा जो है वीडियो पे है नंबर हमारा है, जो हमने वीडियो जो हमारा बना है जो, हाँ दो वीडियो हमने डाला हूँ अपने मनीष म्यूजिक वर्ल्ड पे।
नहीं नहीं बा, उनसे बात करेंगे तो एक बार अपना कांटेक्ट नंबर बता सकते हैं तो बता दीजिए।
सर मेरा कांटेक्ट नंबर है nine seven nine seven double four eight six one nine, ये मेरा ही कांटेक्ट नंबर है सर।
जी।
अगर यहाँ से हमारा नंबर यहाँ भी है, मैं बता भी दिया ले ली, मेरा music Manish music world channel है मेरा, और, और यूट्यूब पे आप उस पर जाइए, खोलिए उस पर आप वो हमारे मिल जाएगा, चैनल पे ही नंबर है हमारा, पोस्टर पे लगा है वीडियो के ऊपर।
तो, तो दोस्तों आ, इनका ये नंबर है। अगर आपको गीत की ज़रूरत है और आपको जोश जज्बा आपका धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है तो एक बार मनीष जी से बात करिए और आपके अंदर वो जज्बा भर देंगे, वो जुनून भर देंगे कि आप, आप सेना में भर्ती होने के लिए बिल्कुल निराश हो गए हैं तो आप फिर से एक बार तैयारी करना शुरू कर देंगे। तो इनका नंबर था, आप लोगों नंबर पे बात कर सकते हैं। और ये आज का था हमारा बातचीत। अगर आप लोगों को यह बात अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। कोई राय हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।